आज के इस वीडियो में समझते हैं mural painting and miniature painting क्या होता है। देखिए, एंशिएंट इंडिया के पेंटिंग को हम लोग मेजरली टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। वन पार्ट को कहते हैं mural painting and another part को कहते हैं Miniature Painting. क्या डिफरेंस होती है दोनों में? यहाँ पे दोनों की इमेज है, बट इस इमेज पे हम लोग बाद में आएंगे, पहले देखते हैं क्या इसका मतलब होता है। देखिए, mural painting किसे कहते हैं? जब आप कोई पिक्चर को लार्ज स्केल पे दीवार पे बनाते हैं, किसी सरफेस पे बनाते हैं, किसी रॉक सरफेस पे, दीवार पे, बड़ी बड़ी स्केल में, तो उसे हम लोग mural painting कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए एक एग्जांपल है, मध्य प्रदेश के भीमबेटका का ये एग्जांपल है। यहाँ पे देखिए आप पेंटिंग को ये एक रॉक के सरफेस पे ये बनाया गया है, जिसमें कि जनरली लाइन का इस्तेमाल करता था इंसान को ड्रॉ करने के लिए। जैसे इंसान को बनानी है तो इस तरह से डॉट कर दिया, इस तरह से, उसके बाद फिर क्या किया, एक ऐसे ट्रायंगल बना के इसको इस तरह से, ये हम लोग मेजरली इस तरह से आप जो यहाँ पे ये पिक्चर को देख सकते हैं, इस तरह से हम रिप्रेजेंट करते थे इंसान को। और भी कुछ उस समय जो प्रिवेलेंट जानवर थे जो उसके आसपास का हंटिंग गैदरिंग को सीन को दिखाता था ये पैक, ये पेंटिंग। अनदर पेंटिंग होता है जो Miniature Painting. Miniature Painting क्या होता है? ये बहुत स्मॉल स्केल पे बनाते हैं हम लोग, हाईली डिटेल्ड होता है और created on perishable metal. Perishable metal ऐसा मेटल मतलब जो, जो एक समय के बाद वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। एग्जाम्पल जैसे paper, पाम, cloth, इसे कहते हैं पेरिसेबल मेटल। इसकी एक जो मस्ट कंडीशन फुलफिल करनी है, आपकी पेंटिंग की साइज़ कभी भी 25 स्क्वायर इंच से अधिक नहीं होनी चाहिए। ये जो एरिया होगा इसके बीच का, ये मस्ट बी 25 स्क्वायर इंच, या तो 25 स्क्वायर इंच या इससे कम हो सकता है, लेकिन इससे अधिक आप नहीं कर सकते हैं Miniature Painting में। मतलब ये स्मॉल स्केल बनाते हैं। एक बार पिक्चर को फिर से देखते हैं तो ये देखिए, ये एक 25 स्क्वायर इंच में बना हुआ ये एक पेंटिंग है, ये हमारा Miniature Painting है। और ये हमारा जो है, ये जो हमने देखा mural painting जो रॉक के सरफेस पे बना हुआ था। और डिटेल में समझते हैं इसमें क्या-क्या होता है। देखिए, mural painting को बनाने का तरीका क्या होता है, यहाँ पे इसकी टेक्निक है। आप फर्स्ट स्टेप में क्या करते हो, क्ले लेते हो, क्ले मीन्स मिट्टी लेते हो। मिट्टी को काव डंग यानी कि गोबर प्लस राइस हस्क, जो धान की जो भूसी होती है, उस दोनों में थोड़ी सी अमाउंट, इसकी अमाउंट क्ले के साथ मिक्स करते हैं। इस मिक्स के चीज़ को हम पूरी सरफेस वॉल पे स्प्रेड कर देते हैं। आफ्टर टू थ्री डेज इसके बाद जब ये, ये सरफेस ड्राई हो जाता है तो हम उसमें लाइम प्लास्टर लगाते हैं। लाइम प्लास्टर जस्ट लाइक वो चूना पत्थर होता है जो घर में वाइट वॉश में यूज़ करते हैं। तो पहले के ज़माने में रॉक का जो जितनी भी रेसिड्यू होती थी, जितनी भी सेडिमेंट्स होती थी, वो इजीली अवेलेबल हो जाती थी। दैट्स वाई वो लाइम प्लास्टर को, ताकि ये, ये वाइट सरफेस तैयार कर दिया।
फिर आफ्टर टू थ्री डेज जब ये पिक्चर वाइट ड्रॉ हो गया, तब जाके क्या करते थे, जो कंप्लीट वाइट सरफेस पे रेड कलर से आउटलाइन करते थे, इस तरीके से रेड कलर। और ये मोस्टली रेड कलर क्या होता था, किसी भी जानवर का ब्लड वगैरह, ब्लड से ही जनरली वो लोग रेड कलर यूज करते थे। आउटलाइन करने के बाद मोस्टली इस पर फिर जो जो कलर इसमें फिल करनी है, ग्रीन कलर फिल करनी है तो ग्रीन वेजिटेबल से जनरली निकाला जाता था ग्रीन कलर। ये था इंडियन mural painting को ऑल्सो हम लोग फ्रेस्को मुराल भी कहते हैं। ये फ्रेस्को का मीनिंग मतलब यहाँ पे होता है फ्रेशनेस से। एक्चुअली ये दोनों का मिक्स करने का पर्पस ही था, जब कॉडंग रहेगा और राइस हस्क रहेगा तो ये पानी को, नमी को एब्जॉर्ब करके रखेगा, जो एटमॉस्फेयर में नमी, और जब वो नमी एब्जॉर्ब रहेगा तो आप उस पेंटिंग को जब भी देखोगे वो आपको फ्रेश फील आएगा, लगेगा कि अच्छा अभी अभी तुरंत जस्ट बना हुआ है। इस mural painting को एक तो फ्रेस्को मुराल जो Indian Painting को कहते हैं, सेकंड को कहते हैं ड्यूको mural. Duco mural mostly Italy और फ्रांस में देखा गया, इसमें ऑयल का वो लोग इस्तेमाल करते थे। फ्रेस्को मुराल मोस्टली इंडिया में, टेम्पल में, केव में, मॉस्क में, और इसमें नेचुरल कलर इस्तेमाल होता था। नेक्स्ट वन इज सबसे अधिक एबंडेंट अमाउंट में आपको ये कहाँ देखने को मिलेगा, तो इसके लिए Ajanta cave is the best place. Ajanta cave में बहुत सारी mural painting बनी हुई है। Ajanta केव और Ellora caves में भी है। ये दोनों आपको महाराष्ट्र में मिलेगा, Ajanta और एलोरा। पहले Ajanta पड़ता है फिर एलोरा पड़ता है, जब इधर से देखो तो। Ajanta केव की फेमस पेंटिंग है वज्रपानी, मंजूश्री एंड पद्मपानी। तीन पिक्चर कुछ स्पेशल चीज़, ये बोधिसत्वा का पिक्चर है। बोधिसत्वा जस्ट लाइक जो, जो Buddhism में जो हाईएस्ट स्पिरिचुअलिज्म को अटेन कर लेता है उसे बोधिसत्वा कहते हैं। उसमें से एक का एक जो वज्रपानी है ये डिनोट कर रहा है पावर को, मंजूश्री डिनोट कर रहा है विजडम को, ज्ञान को, and Padmapani is showing compassion. इसमें मतलब एक लव एंड कंपेशन से ये नीचे देख रहे हैं तो इसे ये कंपेशन, ये wisdom and this one is power. So thank you so much.